यह आपकी पर्मानेंड टेप्रेरी डैमिंसन्स जो होती है क्या होता है आप उसमें जैसे भी आपने कोई साभी जूज किया जैसे कि आपने ग्राउंड पोड को एक्टिवेट किया इस वर्ल को सेट किया तो इसकी ऑटोमेटिक की डैमिंसन्स दिखा रहा है देगो कि भाई यहां से यहां तक किती है यह साथ फिट है इस वाल से यहां तक का कितना है अटारा फीट के आसवास है ऐसे ही आपको इसी भी बॉल पकड़ेंगे अब जैसे कि इसका डिस्टन्स चौदा पूट चैज दिखा रहा है यह आपको बारा पूट की करनी है तो बारा फिट यहां पे टाल दो तो आटोमेटिक की टाओगा वह बारा फिट की होगी देखो यह बढ़ गया अब इसको कर दो जैसे आपने 8 50 कर दिया तो अब यहां पे आपको इसको fix करना है इसको select करें अब इस दे दो दो भॉइ यह मुझे आटपित कर जाए है अब इस यह dimension आपकी क्या वोई आर्ट विट हो गई यह एसे आप इसमें कि अब यह कहां से दिखा रहा है यंदा वाल की आपको यह इन डौट पे क्लिक कर दोगे तो वो ऑटोमेटिक लिग यहां से भी डना है अब जैसे कि यह अंदर से अंदर है अब यह बीच से यतर से अब इधर इस वाले साइड से इस स्क्राइट कीए इस तरह से आप इस में दैमेंशनोंग दे सकते और तो यह जो dimensions होते हैं आपकी, यह आपकी temporary dimensions कहलाती है, क्या कहलाती है, तो क्योंकि जब आप इसे use करते हो, तब ही आती है और वर्दा यह गाय हो जाती है, नहीं आती है, तो यह हर एक उसमें दिखाता है, तो मैं, अगर आपने arc वाली ball ले रखी होगी, तो उसमें arc का, क्या दिखाएगा आपको radius, इस तरह से देखो, आप radius दिखाएगा, अब इस पे आप click कर रोगे, click किया, तो इसका radius दिखा रहा है कि नहीं दिखाएगा, तो इ यह आपको उपर depend करता है, कि आप क्या दिख रहे हो, temporary dimensions में, अगर आपको permanent चाहिए, तो permanent में यह आपके पास में dimensions आती है, आपने autocad में सीखी ही है, कि align का मतलब क्या होता है, लेनियर का मतलब क्या होता है, एंगल का क्या मतलब होता है, डेडियल का क्या मतलब होता है, डेमीटर का क्या होता है, आर्क लेंग क्या होता है, एलिवेशन क्या होता है, कोडिनेट क्या होता है, और स्लोप क्या होता है, तो इसमें सिप आपको करना क्या है, जैसे कि आपक अब यहां से इसका वाल फेस ले दो तो आपके रिस्क में अंदर वाले वाल इस से मिने सक्टे हो और इस से इस तरह से अगर इसको लॉग कर दोगे तो यह आपका चेंज ही भी नहीं होगी है आप से ठीक है मैं बताता हूँ आकास को अभी की करके लगा के दिखाऊंगा तो ऐसे ही आप इसमें हर एक dimension को linear align सबको दिखा सकते हो लगा सकते हो ठीक है अब इसमें एक चीज़ा होती है तो वह आपका continuous distance दिखाता जाएगा आपको देखो आ गया अब यह क्या है equal का कि देखो इसमें equal करना है आपको हर एक distance यह equal हो जाएगा लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है cancel कर दो ठीक है अब होता क्या है मालो कि इसमें center to center लेना है आपको इसको यह अब आप चालते हों कि जैसे यह distance है वह equal हो जाए यहां से wall center लो एक यह हो गया एक यह और एक यह और एक तीन एक यू टलते ही तो यह equal dimension साथ इसको इसको इससे लगा सकते हो ठीक है अब linear रहे है linear के क्या होता है linear dimension लगा लो ठीक है अब angle का क्या मतलब होता है यह दो line के पीच का angle इस तरह से angle दिखा देगा आपको पिर आपका आता है इसमें क्या रीडियल में रीडियल में रीडियस देखा देगा आपको इस तरह से diameter में क्या होता है diameter सो कर देगा बिलकुल हो जाएगा अब ही यह अलग अलग थे अब वो एक्यू हमने दबाया तो क्या होगा नॉर्मल एक को अगे तीनों के तीनों नहीं आई अगा के देखो यह देखो दस पुर दो इंच दस पुर दो इंच और दस पुर दो इंच ठीक है अगर इसको diameter चाहिए तो diameter आप यहां से लगा सकते हो आर्क length पता कर नहीं है यह कि उसर सेलेक्ट करना पड़ता है अपना आप आजा करो जब आप continuous लगाओगे तो अपना आप आजाएगा ठीक है अब आता है spot elevation spot elevation का मतलब यह होता है कि आपको उसका elevation बतादे elevation क्या होता है elevation कोई भी angular पर किसी भी चीज को elevation वो उसकी height कितनी है वो दिखाएगा आपको ठीक है आपने elevation में गई अब आपको देखना है कि यह मेरा जीना यहां पर कितनी हाइट पर आपको देखना है यहां से spot elevation को और लगा दो यहां पर 10 पर आपको यह इस तरह से आपको उसका elevation बता देगा है अब आपको देखना है कि यह spot elevation में आपको यह वाला जो window है इसका नीचे वाला कितने distance पर आपका elevation आ रहा है तो देखो इसका यह corner select कर लो इतने पर आ रहा है यह होता है आपका spot elevation ठीक है कर अब आता है coordinate coordinate में क्या होता है उस point के वो coordinate बताता है क्या बताता है coordinate इस तरह से north east पर इतना डिख रही है और y पर इतना डिख रही है ठीक है यह सर coordinate सा आगे समझ में इस तरह से आप इसमें coordinate बता कर सकते हो अब slope क्या होता है slope क्या होता है कि उसमें कितनी डहलाना रही है तो इसका slope यहां पर आपको define ही नहीं अब इसको एडिट कर लेते हैं यहां से अब इसमें slope लगा तो अब लगा दिया अब इसमें कितने कर लगा है एक फीट कर लोग है कि आपका जो है है यहां पर कितनी जीरो है और इधर कितनी एक फिट का है इसको प्लोज कर दू येस अब इसका थीर्टी देखो और एलिवीशन देखो अब यहां पर आप इसका देखोगे तो आपको दिखाएगा कि इसमें इतना स्लोप है अब दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा स्लोप थी भाई एट इंच का स्लोप है ठीक है ठीक है भाई ये ये अपकी डामेंशन होती है सारी के सारी इसलोप क्या सो कराता सर आपना इसलोप कैसे लगाया थे इसने इसलोप है ये इसपॉर्ट होगा है लगाया कैसे थो इसको स्ट्रेट करते हैं इसलोप कैसे लगाया थे सारी इसलोप कमांड से इदर से लगाया थे इसलोप होता है ये हैड होता है ये टेल होती है अब इसपॉर्ट करोगे यहां पर आपको टेल पे बता रहा है कितना सेलोप कमांड है के जर ता यह रही आपको एक लोगाया थे इसलोप कमांड है कि अधर सारी यह रही आपको एक पांड रही नहीं प्रवार नहीं दिखानी है तो आप इससे लाइन का ही काम करें कि जैसे आपकी आपका नहीं पूरा आपका एरिया एक ही है ओंणा ंपका दिखाना है कि यह इतना इरिया वाला क्या है करें को बताना कूरे खाना फार्टेशन पूर ना यह अगया उन्स इसको एक पार्टिशन बॉल्ट से एक रुकर कर दिया तो ये पार्ट अलग होगा ये दिखाने के लिए इसमें ये काम आता है ये है आपका रेजन ये भी आपका रेजन 2D में ये में यूज करने सिखा है आपके लोगन रिए बतादेना बना देना ठीक है, यह है component detail, repeat a detail component along a path, अब जैसे कि कोई भी आपको object लेना है, ठीक है, इस तरह से आपके इसको select कर दिया, ठीक है, और इसको enter कर दिया है, और यह देखो इसमें repeat होगया part उसमें, एक part में, है की नहीं, तो इसको repeat कराने, अब जैसे कि आप यहां से गए, और यह दे लिया आपने, repeating a detailed component, ठीक है, अब आपने इसको select कर दिया, यह देखो, फस्ट पॉइंट और सेकेंड पॉइंट, एक part, एक along a path, एक direction में बढ़ता हो जा रहा है की नहीं जा रहा है, यह देखो, इधर भी और इधर भी, तो इस चीच को हम इस तरह से use करते हैं, बनाते हैं, इसमें, फिर आपका इसमें आता है, revision cloud का मतलब होता है, कि आपका, जैसे कि इसमें, आपने मुझे बना के बेजा, और मैंने revision cloud से मात कर दिया, कि भाई, यहां पे इसमें यह गलती है, ठीक है, तो यह revision cloud हो गया, कि भाई, यहां पे आपको revise करना है, इस चीज़ को, और यह वापके टाव बताया था, यही चीज़ होती है, है? यही ज़ाया, यही ज़ाया था? नहीं बताया, क्या बात है, तुझे तुछ नहीं होताया, मैंने, रेने सारीय वालसा नहीं होताया तो, जोसे को मांड मही होता है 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 यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आप शरी करह में आ जो अ ठीजे की छी निए बना इस गी तेभी तोड़ा है को आप इस और लेट आ रही है प्ले नहीं आपकione अखुल गई है हां सर रेक्टैंबलर रेविजन क्लाव्ड नहीं बताया था ये तो इस तरह से ये सारे चीज़ें आपकी वो तूरी वाली ही एन्नोटेशन से यहां पर यूज करने है ये वांगे चाहिए टेक्स्ट लिखना है टेक्स्ट यहां से लिख सकते हो कुछ भी टे इसमें बेट लिखना है यह तो कर टेक्स्ट नहीं अपका बेर्ड रूम यो लिखा हुआ है इसके लाघके में क्विफना टेक्स्ट से आप यहां से लिख सकते हो है तैगिंग में क्या होता है यह टग लगाना जैसे कि यह डोर है डोर का यहांपपह आरे souvent इसमें यहां पर लिख दो कि भाई यह D1 ऐसा लिखा को देगा है फिगर इसमें D1, D2, D3 इस तरह से आप इसमें टैग लगा सकते हो अपने अपने कुछ भी इसी हो टैगिंग कहते है जैसे विंडू 1 ठीक है यह आपका विंडू 2 अब यह से किस पर लगाओ अचाया इसमें कोई टैग ही नहीं है इस जैसे टैग नहीं लगा से इसमें तो जिसके अंदर टैग है उसी से आप यहां से लिखर के टैग आउल कर दोगे तो देखो जैसे कि इसमें रहें दो टेखे दो लिए है विरू के लिए है तो इसमें सारे चीजे टेखे आपका अवेलबल है जो जो चाहिए आप वह लगा है है नहीं मोटेडेटियाटच मटेरियल आप इस पर लगा के देख सकत हूं है की नहीं कि अब देल कर नहीं है कि इस पेस का है यह फिर आप जैसे यह रूम टैग है रूम तो आपको पता हिए जैसे कि आप से यह टेक्स्ट डिलीट हो गया अब यहां से आप रूम टैग ले लो और यहां पर लगा सकते हैं तो इसमें सब के लिए टैगिंग है अब अब यह तो यह थे आज के आपके टॉपिक्स जैसे कि आपने लिजन्स लगाने आपको ठीक है लीजन्स आपने यह लगा दिया यह आगे आपको लगाने रूम्स के अकॉर्डिंग और नेम के अकॉर्डिंग और ओके करते हैं तो इसमें अपना भी लग जाता है इसमें अपना भी लग जाता है इसके मांच से कलर लेगें से चेंज कर लब आएगा सर किसी का कलर चेंज करना है अहां चेंज करना है डबल क्लिक करो इस पर एडिट में जाओ तो इसमें जैसे कि आपको इसका कलर चेंज करना है एडिट स्कीमा में जाके आज जैसे बैट रूम का कलर चेंज करना है आपको यहां से जो कलर टूस कर लोगे वो ही आ जाएगा आपको आपको इस तरह से आप अपना इसको चेंज कर सकते हैं तो इसमें टैगिंग में आपको यह की नोट बचाय आप दिए खिक है जिए तो फोकि अभी गया है कि दो आट मुनेट रहे हैं आपको इसमें बत्तम हो निपाएगा की नोट को इसमें पाल बतना है नोटेशन वाइ